Welcome back everyone, welcome to civil services study. Practice set number 179 लगाते हैं UPPSC के लिए। फोकस करेंगे साइंस के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज डेट हो गई है 2 अगस्त 2020। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, अगर अग्नाशय में खराबी हो तो क्या होगा? पाचन क्रिया ठीक से नहीं होगी, इंसुलिन और ग्लूकागॉन नहीं बनेंगे, रक्त निर्माण बंद हो जाएगा और चौथा है रक्तचाप बढ़ जाएगा। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इंसुलिन और ग्लूकागॉन नहीं बनेंगे। पैनक्रियाज से निकलते हैं ना, पैनक्रियाज अग्नाशय में होती है, लैंगरहैंस की दीपिकाएं, उसमें अल्फा बीटा और गामा सेल से निकलते हैं, ग्लूकागॉन, इंसुलिन और सोमेटोस्टेटिन। इंसुलिन बीटा से निकलता है और ग्लूकागॉन अल्फा से निकलता है और गामा से निकलता है सोमेटोस्टेटिन। मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनर का फेवरेट है बीटा से निकलने वाला इंसुलिन पैनक्रियाज। तो देखिए अग्नाशय, अग्नाशय को बोलते हैं पैनक्रियाज। अग्नाशय एक मिक्स्ड ग्लैंड है, मिश्रित ग्रंथि है, जिससे पाचन, जिससे जो है पाचक एंजाइम तथा इसकी लैंगरहैंस दीपिकाओं से बीटा जो इसमें जो कोशिकाएं होती हैं उनसे निकलता है इंसुलिन, अल्फा कोशिकाओं से निकलता है ग्लूकागॉन तथा डेल्टा या गामा कोशिकाओं से निकलता है सोमेटोस्टेटिन नामक हार्मोन्स। यदि अग्नाशय में किन्हीं कारणों से खराबी आ जाए तो इन हार्मोन्स का निर्माण जो है सुचारू रूप से नहीं हो सकेगा। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। अग्नाशय को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाले हार्मोन का क्या नाम है? पहला ऑप्शन में है रेनिन, दूसरा है ट्रिप्सिन, तीसरी है सिक्रेटिन और चौथा है पेप्सिन। देखिए पेप्सिन एक प्रोटीन पाचक एंजाइम है, ये नहीं होगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सिक्रेटिन। तो अग्नाशय यानी पेनक्रियाज को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन्स जो है वो सिक्रेटिन है। यह जठर रस के स्रावण को भी कम करता है तथा यह पित्ताशय के संकुचन को भी प्रेरित करता है और रेनिन दूध के वियोजन का कार्य करता है। जो ऑप्शन में रेनिन था दूध के वियोजन का कार्य करता है। बात करें ट्रिप्सिन की तथा पेप्सिन की तो ये दोनों के दोनों प्रोटीन का पाचन करते हैं। प्रोटीन पाचक, पाचक एंजाइम है ट्रिप्सिन और पेप्सिन। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। इंसुलिन होता है स्टेरॉइड, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन या फिर वसा। देखिए अभी तो इस, आ, इंसुलिन हार्मोन्स था, बीटा से निकल रहा था, लेकिन यहाँ पर हार्मोन्स ऑप्शन में नहीं है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा यहाँ पर? प्रोटीन लगाएंगे हम, क्या लगाएंगे? Protein, option number C. तो एक इंसुलिन जो है एक प्रोटीन है या फिर ये पेप्टॉइड हार्मोन्स है जो कि अग्नाशय के अंतःस्रावी भाग लैंगरहैंस की दीपिकाओं की बीटा सेल से स्रावित होता है।
और इंसुलिन के अल्प स्रावण से क्या होगा? कम सिक्रीशन से क्या होता है? Diabetes mellitus. Question number four पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन्स नहीं है? देखिए पादप हार्मोन्स होते हैं साइटोकाइनिन, जिब्रेलिन, ऑक्सिन, इथाइलिन। तो ये है, ये है, जिब्रेलिन भी है, इथाइलिन नहीं है। इथाइलिन के बारे में तो पता होगा आपको, अभी बताया था। तो देखिए इंसुलिन अग्नाशय या पैनक्रियाज के अंतःस्रावी भाग लैंगरहैंस दीपिकाओं की बीटा कोशिकाओं से स्रावित होने वाला हार्मोन्स है। इसकी कमी से मधुमेह रोग हो जाता है, इंग्लिश में बोलते हैं डायबिटीज़ मेटेलस। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर भंडारित रहता है कहाँ पर? कहाँ पर रहता है? ये रहता है आपके लिवर में। लिवर को क्या बोलते हैं हिंदी में? यकृत, ऑप्शन नंबर बी, यकृत। तो देखिए मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत या लिवर, जिसका प्रमुख कार्य जो है रक्त में उपस्थित अतिरिक्त ग्लूकोज को ग्लाइकोजन के रूप में परिवर्तित करके संचित रखना है। आवश्यकता अनुसार यह आवश्यकता अनुसार या ग्लाइकोजन ग्लूकोज में बदलकर, ये एक्स्ट्रा है या देखिए आवश्यकता अनुसार ग्लाइकोजन ग्लूकोज में बदल, या ये यह होगा, यह है आवश्यकता अनुसार यह ग्लाइकोजन ग्लूकोज में बदलकर शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है और इस प्रकार यकृत अतिरिक्त शर्करा तथा ऊर्जा में जो है सामंजस्य बनाए रखता है। अगर बात करें इनको इंग्लिश नामों की तो आमाशय होता है स्टोमक, यकृत को बोलते हैं लिवर और पेनक्रियाज को बोलते हैं अग्नाशय। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, कौन सी ग्रंथि दुग्ध निष्कासन हार्मोन्स ऑक्सीटोसिन का स्रावण करती है? एड्रिनल ग्रंथि नहीं करती, पैराथायरॉयड नहीं करती, थायराइड नहीं करती, ये करती है option number A pituitary gland. Piyush ग्रंथि सबसे छोटी ग्रंथि है शरीर की है। तो पीयूष ग्रंथि देखिए शरीर की मास्टर ग्रंथि कहलाती है, सबसे छोटी है, क्योंकि यह शरीर की समस्त अंतःस्रावी ग्रंथियों को संचालित करती है और इसके द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन कौन सा है? ऑक्सीटोसिन। इसके द्वारा स्रावित होने वाला ऑक्सीटोसिन जो हार्मोन्स है वो इसके अग्रपिंड द्वारा स्रावित होता है। इसके किसके? पिट्यूटरी मतलब पीयूष ग्रंथि के। मानव शरीर की सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि का नाम बता दीजिए। अभी जिस पर चर्चा हो रही है वही है मानव शरीर की सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि, स्मॉलेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड। नाम क्या है इसका? पिट्यूटरी ग्लैंड, जिसको बोलते हैं पीयूष ग्रंथि हिंदी में।
तो देखिए, मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है पीयूष ग्रंथि और इसका भार होता है 0.5 से 1 ग्राम तथा व्यास होता है इसका 1 से डेढ़ सेंटीमीटर तक। इसे हाइपोफाइसिस सेरिब्राई भी कहते हैं, जो कि मास्टर ग्रंथि के नाम से प्रसिद्ध है क्योंकि उसके कई हार्मोन्स अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों का नियंत्रण करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोन्स में से कौन सा रक्त और फास्फेट को विनियमित करता है? इनमें से कौन सा हार्मोन्स है मानव शरीर का जो रक्त कैल्शियम और फास्फेट को विनियमित करता है? पैराथायरॉयड हार्मोन्स, पराबिटू। कौन सा? Parathyroid hormones. तो देखिए, पराबिटू हार्मोन्स या पैराथायरॉयड हार्मोन्स जो है रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट को विनियमित करता है। गर्दन में थायराइड ग्रंथि, गर्दन में थायराइड ग्रंथि के पास स्थित पैराथायराइड के द्वारा पैराथायराइड हार्मोन्स का स्रावण किया जाता है और इसी हार्मोन्स की सहायता से यह रक्त कैल्शियम तथा फॉस्फेट को विनियमित करता है। तो पैराथायराइड से निकलता है पैराथायराइड हार्मोन्स, गर्दन में थायराइड ग्रंथि के पास स्थित होता है पैराथायराइड। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। परितृप्ति एवं प्यास के केंद्र मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित में से किस भाग में अवस्थित होते हैं? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका उत्तर है option number B hypothalamus. Hypothalamus option number B. तो देखिए, hunger, thirst, body temperature, love, hate, ये सारे के सारे इनका बिंदु होता है मस्तिष्क में हाइपोथैलेमस। रक्तदाब, जल के उपापचयन, पसीना, गुस्सा आदि ये सारे भी इसके द्वारा ही नियंत्रित होते हैं। यह अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होने वाले हार्मोन्स का नियंत्रण करता है हाइपोथैलेमस। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने हेतु प्रयुक्त गैस कौन सी है इसमें? कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन, एथेन या फिर एसिटिलीन। कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, हाइड्रोजन नहीं है, एथेन नहीं है, इसका आंसर हो जाएगा option number A acetylene. Gas की बात हो रही है। तो फलों को पकाने में प्रयुक्त होने वाले कैल्शियम कार्बाइड में आर्सेनिक और फास्फोरस पाया जाता है। कैल्शियम कार्बाइड वातावरण में मौजूद नमी से प्रतिक्रिया कर एसिटिलीन गैस बनता है, जिससे फल पकता है। जब चींटी काटती है तो वह अंतःक्षेपित कर देती है आपकी बॉडी में क्या? मेथेनॉल या फिर ग्लेसन, एसिटिक अम्ल, फॉर्मिक एसिड या फिर या फिर क्या सिटेरिक एसिड। तो सिटेरिक एसिड नहीं है, फॉर्मिक एसिड ये अंदर डालती है, कई बार बताया है बॉडी में। तो चींटियों के काटे जाने पर शरीर में जो है फॉर्मिक अम्ल का जो है अंतःक्षेपण होता है, जिसके फलस्वरूप शरीर में दर्द और चुनचुनाहट का आभास होता है। काफ़ी खुजली भी होती है उस जगह, बार बार खुजाने का मन करता है। फॉर्मिक अम्ल एक जो है कार्बनिक यौगिक है जो कि कार्बोक्सिलिक श्रेणी का प्रथम सदस्य है, जिसका दैनिक उपयोग जीवाणुनाशी के रूप में, कोमा रबर के व्यवसाय में और फलों के रस को सुरक्षित रखने में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। मानव शरीर का कौन सा भाग शरीर ताप को नियंत्रित करता है? हृदय, फेफड़ा, यकृत, वृक्क। कौन सा है इनमें शरीर का भाग जो ताप को नियंत्रित करता है? वो है फेफड़ा, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए फेफड़ा एक प्रमुख श्वसन अंग है जो कि शरीर ताप को नियंत्रित करता है। श्वसन क्रिया के दौरान शरीर के ऊतकों में भोज्य पदार्थ के ऑक्सीकरण से जहां एक और ऊर्जा उत्पन्न होती है, वहीं दूसरी ओर जलवाष्प तथा गैस का शरीर में उच्च श्वसन होता है और निष्कासन होता है, जिसके परिणामस्वरूप शरीर का ताप भी नियंत्रित रहता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है? कौन सा है? अनुमस्तिष्क, प्रमस्तिष्क, मेडुला ऑब्लोंगेटा या फिर पोन्स। तो इसका आंसर सी है, मेडुला ऑब्लोंगेटा। तो मानव मस्तिष्क के विभिन्न भागों के द्वारा मनुष्य की सभी गतिविधियों का संचालन तथा नियमन किया जाता है। मेडुला ऑब्लोंगेटा भोजन निगरण, उल्टी, निगरण मतलब निगलना, उल्टी, हृदय स्पंदन की दर, खांसना, छींकना इत्यादि का जो है नियमन केंद्र है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? हार्ट, लंग्स, किडनी या फिर स्प्लीन, मतलब प्लीहा, गुर्दा, फेफड़ा या हृदय। मलेरिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है शरीर का? स्प्लीन होती है, स्प्लीन प्लीहा, आरबीसी का कब्रिस्तान इसको बोलते हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट है, बहुत पूछते हैं इसको, स्प्लीन या प्लीहा। तो देखिए मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? स्प्लीन या प्लीहा है, इसका नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। निम्न में से कौन सा कीट के काटने से होता है? कौन सा रोग है इसमें जो कीट के काटने से होता है? स्कर्वी, डेंगू, निमोनिया, दमा।
देखिए इसमें साफ साफ लग रहा है कौन सा कीट के काटने से होना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी, स्कर्वी तो विटामिन सी के कारण होता है। तो डेंगू ज्वर में जो है हड्डियों और जोड़ों में भयंकर पीड़ा तथा तेज ज्वर होता है। यह एक प्रकार के जो है विषाणु के संक्रमण से होता है, जिसे क्यूलेक्स फेटिगेंस तथा एंडीज एजिप्टाई नामक मच्छर कहते हैं। और मच्छर है क्या, एक कीट तो है। मच्छर कीट है, खटमल कीट है, बरूथी कीट है, हाउस फ्लाई मक्खी कीट है। और कीटों का लक्षण क्या होता है? तीन जोड़ी पैर यानी छः पैर होते हैं। मकड़ी कीट है क्या? मकड़ी कीट नहीं है क्योंकि उसके आठ पैर होते हैं, याद रखिएगा। तो पंद्रह प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इसका रिवीजन कम से कम एक से दो बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।